काना के 5250 वे जन्मोटसव या यू कहिए कि जन्माश्टमी पर कई महा संयोग बन रहे हैं यानि इस शुब घड़ी में आप पर बरसने वाली है बाल गोपाल काना की असीम कृपा पर इस लाब के भागी आप तभी बन सकते हैं जब आप करेंगे कुछ महा प्रयोग तो इस बार किन शुब संयोगों के साथ आई है श्री कृष्ण जन्माश्टमी किन महा प्रयोगों से बन जाएगी आपकी हर बिगड़ी बात इस पर हमारा मार्ग दर्शन करने के लिए स्टूडियो में देश के जाने माने ज्योचियों का महा पैनल इस्वक्त जुड रहा है सबसे पहले उनका परीचाय आपसे कराते हैं जोतिश कुरू शिरूमनी सचिन स्वक्त हमारे साथ है सबसे बहुत स्वक्त आप सारे प्रयोग हैं और बहुत सारे सयोग अमूमन आप ये समझे कि जब कोई सामान्य त्योहार आता है तो भी अपने साथ बहुत से संयोगों को लेकर आता है और वो त्योहार किसी भी तरह का हो सकता है वो त्योहार आप अपने बच्चे के जन्म दिन के उत्सव के रूप में भी कई बार मनाते हैं और आप किवल एक अंदाजा रगाई है कि जो जगत पालक हैं जो जगत पिता हैं जब उनका जन्म दिन है जब वो जन्माश्टमी है तो फिर संयोग कितने अद्भुत होते होंगे और इसी लिए मैं पहला प्रश्ण शिरोमणी शचिन जी आपके सामने रखना चाहता हूँ और सवाल यह है कि इस बार किन शुभ संयोगों वाली जन्माश्टमी है खास तोर से जो कृष्ण के भक्त हैं जो कृष्ण के उपासक हैं वो इस बार किस तरह से जन्माश्टमी मना देखे संपूर्ण देशवासियों को कृष्ण जन्माश्टमी की बहुत शुप कामना और धेरो भदाई देखे सभी लोगों को बता दूं राम जी कि इस बार जो जन्माश्टमी का जो पावन पर्व है बहुत शुप संयोगों के साथ आया है क्योंकि बहुत सारे संयोग इस समय बने हुए हैं जैसे कि सूर्य और बुद्ध का बोदादित्य राजियोग, सरवार सिद्धियोग, रवियोग और इसी के साथ ही कृष्ण पक्षकी अस्टमी के दिन भादरपद मास के कृष्ण पक्षकी अस्टमी तिथी को रोहिनी नक्षत्र, व्रशब लगन, अध्यरात्री में, मथुरा में, भगवान कृष्ण का प्रकटे हुआ, उनका जन्म हुआ, लेकिन आपको बता दू, इस वर्श जो ये योग संयोग बने हैं, ये बहुत चमतकारी हैं, विशेश तोर पर उन लोगों के लिए, जो संतान की कामना कर रहे हैं, जेने अपने स स्वास्ते की कुछ न कुछ समस्या बनी रहती है, तो इस बार के योग संयोग बहुत महित पूर्ण है मित्रो, लेकिन कुछ योग संयोग जो हम आपके साथ अभी कुछ समय में साजा करेंगे, उनके बारे में मैं आपको छोटी सी एक जानकारी दे दूँ, कि इस दिन काला अस्टमी भी होती है, रोहिनी अस्टमी भी है, चंदरमा व्रशब लगन के अंदर और रोहिनी नक्षत्र में हैं, तो ये अधभुद महा सयोग इस वर्ष बना हुआ है, और मुझे लगता है राम शर्मा जी कि यहाँ पर सभी लोगों को इसका भरपूर लाब उठाना चा और पर आप सभी लोगों के लिए साबित होगा, ये भी हम आपको विदिवत जानकारी देंगो। नक्षत्र में ही श्रीक्रश्न जन्मास्टमी का उत्सव मनाया जाएगा, मैं इसको तहवार या पूजा कहना उचित नहीं मानता हूँ, ये उत्सव है, जो सिर्फ भारत में नहीं, पुरे संसार में मनाया जाता है, तो निश्चित तोर पर ऐसा उत्सव हो, जिसे देवता गड़ भी मनाते हो और ग्रहों की विसेश चाल ना हो, तो फिर वो उत्सव कैसा, तो सरवार सिद्धी योग जैसे की सचिन जी ने बताया, सूर बुद्ध एक साथ है, बुद्ध आदित योग बन रहा है, चंद्रमा रोही नक्षत्र में होने की वज़े से, प्रबल कही न कहीं मजबूत हो जाते हैं, बलशाली हो जाते हैं, और यही कुछ इस्थिती पूरी तरह सो तो नहीं, लेकिन श्री करश्न के जन्म के दोरान भी बनी थी, सूर अपने ही राशी में थे, चंद्रमा उच्च के थे, ब्रहस्पती अपने ही राशी में थे, वर्षप लगन का उध्या माना जाता है, शीक रशनी का बर्थ माना जाता है और निश्चित तौर पर जो ये योग हैं, जो आपको हम बता रहे हैं अपने आप में काफी सालो बाद इस तरह के शुव योगों में वापस जन्मास्टमी परड़ रही है तो निश्चित तोर पर ये जद्मास्टमी में की जाने वाली पूजा, किया जाने वाला उत्सव, अपने आप में हरसो लास लाएगा और खास तोर से स्रीकरस्निकी पूजा, करुणा, सुरक्षा और प्रेम का प्रतीक है तो निश्चित तोर पर संतान प्राप्ती हो, प्रेम की प्राप्ती हो, सुरक्षा की प्राप्ती हो उन सब के लिए ये दिन सरसेष्ट माना जाएगा और इन सारे योगों की वज़े से ये दिन वैसे भी सरसेष्ट है जो माता है मैंने गर्वती हैं उनके लिए पूजा करना शीकर्षन की बहुत अच्छा रहेगा कुछ मंत्र कुछ पूजा विधीवत अभी हम लोग बताएंगे जिसको आप कर सकते हैं अमित पांडे जी हम लोग कहते हैं कि तेरा तुझको अरपन क्या लागे मेरा लेकिन मन में कुछ कामनाएं तो रही जाती है अगर मनुष्य योनी में जन्म लिया है तो लालच भी स्वाभावेक है कि हमारे मन में रहता है और ग्रहस्त जीवन में तो ये सामान्यविश है जो मैं बताएंगे उसके अनुसार जो मंत्र बताएंगे अगर कर लिया जाए तो क्या-क्या मिलेगा देखिए जैसा कि अभी सब विद्वान जो हमारा पैनल बैठे हुए हैं इन्होंने बता दिया कि भाद्रपद कृष्ण पक्त की अस्टमी इस दबार क्यों खास है रही बात आपने जो कहा कि मानो जीवन है ग्रहस्त में स्वारत लाग करेश प्रिती सुर नर्मुन सबही की रीती संसार में जो आया है किसी ने किसी प्रीत अनुरागर है कोई नो को इसका स्वार्थ होता है रही बात मनो कामना भगवान का जन्म जब हुआ इस धर्थी पे उस समय उन्होंने संसार में रहने वाले सभी जीवं की मनो कामना को पुर्ण करने के लिए ही उन्होंने अता लिया था गोधिज देव धेनु हित्वकारी कृपा सिंधु मानुस तमधारी जब भगवान धरती पे आते हैं तो लोगों की मनोकामनाओं को ही पूण करने के लिए आते हैं तो यह सवाल ही जब भगवान आ गए कुल आपकर अपने आप में हो जानी है भाधरपद कृष्णiपक्स की अश्टमी जब भगवान का जन्म हुआ तो उन्होंने सबसे पहले जो मनोकामना पूर्ण की वह मनोकामना पूर्richtHaubbye ty पृत्वी की मनुकामना इसलिए पून की की भगवान नारायन की दो पत्निया रही एक श्री देवी एक भूदेवी, तो कभी भूदेवी का संसर्ग नहीं हुआ नारायन सुरूप से, राम में चुकि उनकी जो पुत्री नहीं जानकी उनका वर्ण किया, जब स्री कृष्न के वायू का शुद्ध किया त्रिनाव़त का वद करके विंचृत की मनोकामनाओं को जो पूर्ण कर सकते हैं ऐसे स्वयंभू, बिराड, सुरूप, स्री नारायन वो मानो मात्र की मनोकामनाओं को पूर्ण करना कौन सी बड़ी बात है किंचित मात्र एक इसारा हो जाए तो सभी मनोकामनाओं पूर्ण हो सकती है लेकिन हर व्यक्ति अपने कर्म बंधन से बढ़ा है जैसा कि भगवान का भी जन्म हुआ चुकि हम जोतसी है हम किसी भी विशय को जोतिस के द्रिष्टी से देखते है भगवान राम और भगवान कृष्ण की जन्म कुल्णियों में कुछ भेद है जैसे भगवान स्री कृष्ण की जन्म कुल्णियों अगर देखी जाए तो यहां उच्च का चंद्रमा है और भगवान स्री राम की कुल्णियों देखी जाए तो सूर्य उच्च का है तो चंद्रमा चुकि चंद्रवंसी है भगवान स्री राम सूर्य वंसी है लेकिन इसमें जो मेन अंतर है, मुख्य अंतर है कि भगवान स्री कृष्ण का जीवन संघर समय रहा एक बचपन अलग बीता, युवा अवस्ता अलग बीती तमाम सामर्थ होते वे भी उन्होंने दुख जहले भगवान राम की यात्रा अलग रही मर्यादा की तो दोनों की मनोकामनाओं की पूर्ती के लिए मंतर अलग है, पूजा अलग है दोनों की उपासना पद्धती अलग है तो अगर आपकी मनोकामना है, कोई विसेश मनोकामना है तो उसके लिए अलग तरह के मंतरों की बारे में स्रीमत भागवत में जो बताए गए हैं उन मंत्रों का परियोग करें बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुनने के लिए और जन्माष्टमी पर कैसे चमक सकता है आपका भाग्य किन उपायों से पूरी हो सकती है आप सभी की मनुकामनाए ज्योच्चियों के सबसे बड़े पैनल ने इस पर खुलकर हमारा मार्ग दर्शन किया है जन्माष्टमी की धूम हर तरफ दिखाई दे रही है महा सयोगों के साथ हाई इस जन्माष्टमी पर जी न्यूस पर सबसे बड़ी कवरेच लगातार जारी रहेगी और आप देखते रहे है जी न्यूस